हेलो बच्चों, मैं के के वर्मा आप सभी को trick and technique NEET 2020 series में आपका स्वागत करते हैं। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं trick number seven, eight and nine. Topic है हमारा Radioactivity. देखिए प्यारे बच्चों, ट्रिक नंबर सेवन डिस्कस करने से पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं कि किस तरीके क्वेश्चन आएगा तो हम इस ट्रिक को यूज करेंगे। ठीक है, तो पढ़ लेते हैं। Two radioactive substance of A and B decay constant 5 lambda and lambda respectively. Okay, at t equal to 0 they have same number of nuclei. The number of nuclei of A to those of B will be 1 by square after a time interval. Option आपको दिए हुए 1 by 4 lambda, 2 lambda, 4 lambda, 1 upon 2 lambda. Okay, अब देखिए क्वेश्चन हमने देखा कि उसमें डीके कांस्टेंट दिए हुए हैं और न्यूक्लियाई के रेशियो दिया हुआ है कि 1 बाई ए स्क्वायर और दो कांस्टेंट दिए हुए हैं फाइव लेमडा एंड लेमडा। तो अब ट्रिक क्या है ये समझना है आपको, सुनिएगा ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक है। T equal to P upon X minus Y into lambda. तो पी क्या चीज है, ये है पावर ऑफ ई, जो एक्सपोनेंशियल कांस्टेंट है उसकी पावर है। तो ई चलिए देख लेते हैं कितना दिया हुआ है, गिवन कितना है। तो देखिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो सॉल्व करेंगे तो कैसे, देखिए पी हमको कितना दे रखा है 2, क्लियर, और एक्स हमको कितना दे रखा है 5 एंड वाई हमको कितना दे रखा है 1। अब देखिए टाइम निकल आया, टी इक्वल टू, देखिए कैसे सॉल्व करोगे, टी इक्वल टू पी की वैल्यू कितनी दी है 2, okay, and 5 minus 1 into lambda, okay, 2 by 4 lambda, इसको आप लिख सकते हैं 1 अपॉन 2 लेमडा, क्लियर। देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, फोर्थ, ओके। और ये पूछा कब गया था, सीबीएसई पीएमटी 2008। तो देखिए कितनी अच्छी ट्रिक है, इसको तुरंत आप मन में ही लगा सकते हैं, इसको पेन से लगाने की भी जरूरत नहीं है। फॉर्मूला क्या है रिवाइज कर लो, T equal to P upon X minus Y into lambda. तो पी यहाँ पर क्या है, तो आप बात करेंगे ये जो ई होगा उसकी जो पावर है वो है, एक्स वाई क्या है पहला कांस्टेंट, और जो दूसरा कांस्टेंट के जो न्यूमेरिकल वैल्यू है उनको हम एक्स वाई कहेंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में आपसे टाइम इंटरवल पूछा गया है, ठीक है। तो अब हम टी का पहले फॉर्मूला लिखते हैं कि टी का फॉर्मूला होता क्या है। तो आप जानते हैं T equal to P upon X minus Y into lambda, okay. चलिए वैल्यू डालते हैं, तो पी की वैल्यू देखिए कितना, ई की पावर देखिए कितना दिया हुआ, तो ई की पावर 1 है तो ये 1 ले लेंगे। एक्स देखिए कितना दिया है 10, और तो ये आपका टेन हो गया, माइनस ये कितना दिया है वन, इसके नंबर आगे नंबर को देख लेते हैं वन और इंटू लेमडा। तो बताइए कितना answer, one by nine lambda. Okay, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा ये फोर। देखिए कितना टाइम लगा, बहुत ज़्यादा फाइव सेकेंड। ओके, चलिए ने-, नेक्स्ट ट्रिक देखते हैं, ट्रिक नंबर एट। तो देखिए ट्रिक नंबर एट, अ, समझने से पहले क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं एक बार कि क्या, ये किस टाइप के प्रॉब्लम्स हैं, तब हम इस ट्रिक को यूज करेंगे। तो इसमें बेसिक हम age of rock find out करेंगे, तब हम इस ट्रिक का यूज करेंगे। ठीक है, तो पढ़ लेते हैं पहले क्वेश्चन क्या दिया है, सुनिएगा। Radio isotopes X with a half life 1.4 into ten की power nine years decays of Y which is stable. Okay, a sample of, uh, of the rock from a cave was found to contain X and Y in the ratio 1 ratio 7. The age of the rock is, okay, ये चार ऑप्शन दिए गए हैं और ये पूछा गया था APMT 2014। तो देखिए एज प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करते हैं। तो एज प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए देखिए आपको फॉर्मूला पहले निकाल लिखना है या याद रखना है। तो एज का फॉर्मूला होता है एन इंटू हाफ लाइफ। तो एन को हाफ लाइफ से केवल इंटू करना है। तो देखिए कुछ रेशियो हमने बना दिए हैं, ये कैसे आते हैं वो भी हम लोग अभी समझ लेंगे, बट पहले याद कर लीजिए कि अगर वन रेशियो थ्री है तो उसमें एन की वैल्यू टू आएगी, अगर वन रेशियो सेवन है तो इस एन की वैल्यू थ्री आएगी, अगर वन रेशियो फिफ्टीन है तो इसका एन की वैल्यू फोर आएगी। अब ये थोड़ा सा समझ लेते हैं किस तरीके से, क्योंकि ये लर्न तो आपको करना ही है, क्योंकि अगर आपको, अ, विद इन फाइव सेकेंड इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो फिर आपको याद होना चाहिए कि वन रेशियो थ्री है तो एन इक्वल टू टू होगा, वन रेशियो सेवन है तो एन इक्वल टू थ्री होगा, अगर वन रेशियो फिफ्टीन है तो एन रेशियो फोर होगा। बट यहाँ पर ये देखना है कि ये किस तरीके से नंबर्स आए हैं। ठीक है, चलो समझते हैं। तो देखिए आपको प्रॉब्लम्स में हमेशा एक्स अपान वाई का रेशियो दिया रहेगा, जैसे आपको वन बाई थ्री दिया होगा, या आपको हो सकता वन बाई सेवन दे दें, या हो सकता आपको वन बाई फिफ्टीन दे दें, यही रेशियो आपको गिवन होंगे। ठीक है, अब आप क्या करेंगे, इससे आप फाइंड आउट करने वाले हैं न्यूक्लियस के रेशियो। जैसे क्या निकालना है आपको, एन अपान एन नॉट निकालना है। ठीक है, क्लियर। तो आप किस तरीके से इसे सॉल्व करेंगे, देखिए इसके लिए करना कुछ नहीं है, नीचे जो दिया हुआ नंबर्स जैसे थ्री दिया, सेवन दिया, फिफ्टीन, तो इसमें एक ऐड कर लेना बस। तो ये थ्री है, एक ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा फोर, इसमें एक ऐड कर लीजिएगा तो कितना हो जाएगा ये एट, इसमें एक ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा ये सिक्सटीन। ठीक, अब इसको पावर के फॉर्म में लिख लेते हैं, वन बाई टू के पावर के फॉर्म में। ठीक है, तो ये लिख लिया, तो इसकी पावर कितनी हो जाएगी टू, इसको भी लिख लेते हैं तो इसकी पावर कितनी हो जाएगी आपकी पावर ये थ्री, और इसको लिख लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा फोर। क्लियर।
तो आप देख लीजिए कि एन निकल आया, एन इक्वल टू इसके लिए कितना आया टू, इसके लिए एन की वैल्यू देखो कितना आया थ्री, और इसके लिए एन की वैल्यू कितना आया फोर। तो अगर ये याद रहेगा तो आपको सॉल्व नहीं करना होगा। ये मैंने इसलिए बता दिया ट्रिक कि अगर बाई चांस आप भूल जाते हैं तो इसे आप सॉल्व कर लेना। ओके, अब चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब देखिए क्वेश्चन में रेशियो कितना दिया हुआ है, वन रेशियो सेवन। अब बताइए वन रेशियो सेवन के लिए एन की वैल्यू कितनी होती है, तो एन की वैल्यू थ्री। क्लियर। तो अब बताइए एज हम निकाल सकते हैं, एज इक्वल टू क्या फॉर्मूला होता है, एन इंटू हाफ लाइफ। तो एन कितना दिया है थ्री इंटू हाफ लाइफ। देखिए क्वेश्चन में कितनी दी हुई है, यहाँ पर देख लीजिए ये दिया है आपको हाफ लाइफ, ठीक है। तो वन पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर नाइन इंटू कर लेंगे तो आ जाएगा four point two into ten की पावर नाइन ईयर। तो ऑप्शन कौन सा सही हो रहा है, सेकंड। ओके, देखिए कितनी आसानी से आप सॉल्व कर लेंगे। बस यही ध्यान रखना है आपको कि वन रेशियो थ्री है तो एन की वैल्यू हम टू लेंगे, वन रेशियो सेवन है थ्री लेंगे, अगर वन रेशियो फिफ्टीन है तो फोर लेंगे। बस इंटू करिए और आंसर लीजिए। ओके, अब देखिए प्रैक्टिस के लिए एक न्यूमेरिकल और कर लेते हैं। क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, पूछा गया है age, the age of the rock. अब बताइए मैंने एज का फॉर्मूला क्या लिखा है, तो आप जानते हैं एज इक्वल टू फॉर्मूला होता है N into half life. Clear. Okay, N कितना दिया है, तो देखिए एन कितना रेशियो दिया है, वन रेशियो फिफ्टीन। बोलिए कितना होता है एन की वैल्यू, ओके कितना फोर, हाँ सही बात, फोर हो जाएगा। और देखिए हाफ लाइफ कितनी दी हुई है, फिफ्टी, फिफ्टी ईयर। ओके, इंटू करिए कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड ईयर। देखिए कितना इजी तरीके से आपने सॉल्व किया। कौन सा ऑप्शन मिल रहा है, थर्ड। अब, अब हम बात करते हैं ट्रिक नंबर नाइन की। ये ट्रिक नंबर नाइन को डिस्कस करने से पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं और ये समझ लेते हैं कि किस तरीके क्वेश्चन होगा, तो इस, इस ट्रिक को हम यूज करेंगे। ठीक है, आइए देखते हैं। कहा गया है half life of two radioactive substance A and B are respectively twenty minute and forty minute. मतलब दो सब्सटेंस आपको यहाँ दिए गए हैं और एक की जो हाफ लाइफ है ट्वेंटी मिनट है, दूसरे की जो हाफ लाइफ है वो आपकी फोर्टी मिनट है। ठीक है, अब आगे देखिए लिखा हुआ initially the sample of A and B have equal number, मतलब इनिशियल में जो उनके न्यूक्लियस के नंबर्स थे वो सेम थे। ठीक है, आफ्टर एट्टी मिनट, एट्टी मिनट बाद हमें उनके रेशियो को फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो ये ऐसे क्वेश्चनों को क्या करेंगे, देखिए इसकी ट्रिक। देखिए ये फॉर्मूला है N A upon N B equal to N naught A one by two की power T by half life N naught B one by two T की पावर half life. Okay, अब यहाँ पर जो एन नॉट आप जानते हैं कि ये initial number of atoms nucleus हैं, तो ये हमको सेम दिया गया है। तो अब हम क्या करेंगे देखिएगा, अब हम न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। तो N A upon N B हमें फाइंड आउट करना है, ये सेम है तो इनको लिखेंगे नहीं, सीधे हम बात करते हैं वन बाई टू और one by two. Okay, time to, ये टी का मतलब टोटल टाइम, टोटल टाइम हमको क्वेश्चन में देखिए कितना दे रखा है, एट्टी मिनट। क्लियर, तो ये आपका हो गया एट्टी मिनट। और पहले सब्सटेंस के लिए हाफ लाइफ कितनी दी है, ट्वेंटी, तो ये आपको दिया है ट्वेंटी। ओके, और दूसरे के लिए जरा देख लीजिए कितना दिया हुआ है, तो दूसरे के लिए आपको दे रखा है फोर्टी। ओके, तो चलिए वैल्यू रखते हैं, तो टी अपान फोर्टी। क्लियर, इसे सॉल्व कर लिया जाए तो देखिए क्या आएगा। तो ये आपका हो गया वन बाई टू और ये कट जाएगा, आपको मालूम है फोर बन जाएगा, और ये वन बाई टू इसको इससे काट दीजिए तो टू हो जाएगा। क्लियर, अब इसे सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा वन बाई, देखिए फोर बार इंटू कर लीजिए, टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन। ओके, और ये आपका कितना हो जाएगा फोर। क्लियर, अब इसे सॉल्व कर लीजिए तो one by sixteen into four by one, तो ये कितना हो जाएगा वन बाई फोर। ओके, तो क्या रेशियो आएगा, वन रेशियो फोर। तो देखिए आंसर क्या बनेगा, वन रेशियो फोर। कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, ये आपका सेकंड ऑप्शन। सीबीएसई पीएमटी 1998 में पूछा जा चुका है एक बार। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स अगर आती हैं तो आप सीधे फॉर्मूला यूज करिएगा। क्या फॉर्मूला था आपको याद होगा नंबर ऑफ न्यूक्लियाई का, तो नंबर ऑफ न्यूक्लियाई का रेशियो का फॉर्मूला है N A upon N B equal to N naught. अगर आपको दिए हैं, वरना मैक्सिमम केस में हमेशा ये सेम दिया रहता, तो आप इन्हें ना लिखिएगा, काट दीजिएगा और सीधा रेशियो लिख लीजिएगा वन बाई टू की power T by half life और वन बाई टू टी की पावर हाफ लाइफ। ठीक है, देखिए इस तरीके से ट्रिक नंबर सेवन, एट और नाइन आज हम लोगों ने डिस्कस किया और ये सारी ट्रिक्स बहुत ही यूजफुल हैं आपके NEET या IIT-JEE के लिए। अगर आप इस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं और इस तरीके से आते भी हैं, क्योंकि एनसीईआरटी में इस तरह के क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो आप क्या करिएगा, इन ट्रिक का यूज करिएगा। और अगर इस ट्रिक को यूज कर लेंगे तो बहुत ज़्यादा आपको टाइम लगेगा, ट्वेंटी सेकेंड। और इस तरीके से अगर तीनों क्वेश्चन आ जाते हैं ट्वेंटी सेकेंड सॉल्व कर लेंगे, बट क्वेश्चन तो एक ही आ सकता है, तो इसलिए आप मान के चलिए कि बहुत ज़्यादा आप अपना टाइम जो स्पेंड करेंगे टू सेकेंड करेंगे। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट ट्रिक के साथ, आपको हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और आशा करते हैं कि ये ट्रिक आपके एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल साबित होगी। Bye bye and take care.